लगभग 10 दिन हो गए हैं, रोज शाम को ये बंदा मुझे कॉल कर रहा है और ये बोल रहा है कि मिड साइज एसयूवी सेगमेंट में एक काफ़ी अंडररेटेड गाड़ी है 20 लाख से अंदर अंदर, और वो गाड़ी है आपकी फ्रेम में एमजी की Astor. ठीक है,
अब यस, अंडररेटेड का मतलब ये चीज़ होती है यार, अंडर एस्टिमेट हम इसको इसलिए कर रहे हैं कि काफ़ी काबिल गाड़ी है ये, लेकिन उसके बाद भी जो इसके सेल्स के जो फिगर है ना उतने ज़्यादा नहीं है, ठीक है।
हम्म
तो ये वाली चीज़ है, और मेरे को कोई रीज़न ऐसा कोई विशेष लगा नहीं यार इस गाड़ी के अंदर कि यार इस वजह से ये कम सेल होनी चाहिए।
ओके ठीक है, चल इसी के हिसाब से हम क्वेश्चन करते हैं इससे कि क्योंकि सेगमेंट में बहुत सारी गाड़ियां हैं, सबको कंपेयर करके देख लेते हैं इस गाड़ी से।
हाँ बिल्कुल।
सबसे पहले तू ये बता, तूने तेल कितने का भरवाया आज तक?
<laughs> ये है, ये है कि भैया हाँ आठ नौ हजार के आसपास मैं इसका तेल जो है वो डलवा चुका हूँ इसके अंदर।
दस दिन के अंदर?
हाँ दस दिन के अंदर। और क्यों डलवा रहा हूँ? क्योंकि मेरे को चलाने में मजा आ रहा है। ऐसा नहीं है कि मेरे को फर्क नहीं पड़ रहा कि मैं डलवा रहा हूँ तो, लेकिन जब भी मैं चलाता हूँ तो यार मजा देती है सिंपल सी।
वी डब्ल्यू से ज्यादा मजा आ रहा है क्या तुझे?
वी डब्ल्यू से अगर मैं ऐसा नहीं कह सकता कि उनसे ज़्यादा मैं 1.5 की अगर मैं बात करता हूँ तो मज़ा उनमें भी आता है, बिंदास मज़ा आता है, बल्कि मैं ये कहूँगा यार उनके अंदर भी। लेकिन इसका मतलब ये कतई नहीं हो सकता कि ये भी ख़राब होगी, समझ गया?
ओके,
अगर वो अच्छी है तो ये भी अच्छी है।
बट एक चीज़ मैंने ऑब्जर्व करी थी कि क्रेटा का जो डीसीटी है ना, उसके साथ मैंने इसकी ड्रैग रेस करी थी जब मेरे पास ये गाड़ी आई थी, इसने हरा दिया था।
हम्म।
इसके ऑटोमेटिक और उसका डीसीटी, इसका टॉर्क कन्वर्टर है, फास्ट है ये गाड़ी।
हम्म
लेकिन बात एक बात ये बता कि इंडियन मार्केट फोकस करती है माइलेज के लिए, तो डिसअपॉइंट नहीं करेगी ये गाड़ी?
बिल्कुल करेगी, हंड्रेड परसेंट करेगी, लेकिन उनको कतई नहीं करेगी जिनको एक लग्जरियस गाड़ी चाहिए ना, ठीक है।
हम्म
अपनी फैमिली के अंदर कोई मतलब ये है कि भाई पाँच सात किलोमीटर चलानी है उनको पूरे दिन के अंदर और उनको रिच फील करना है, तो ये गाड़ी उनके लिए परफेक्ट है।
हाँ,
मैं कहता हूँ कि सेगमेंट के अंदर सबसे तगड़ा जो है ना वो रिच फील करवाती है ये गाड़ी।
चल मुझको ये बता दे ऐसा क्या है इसमें जो रिच फील करवाता है?
एक सबसे बड़ी बात तो तू बाहर से देख ले, ठीक है, और साथ के साथ अगर अंदर से भी देखे तो इसका इंटीरियर, इसकी फिट एंड फिनिश जो है वो इतनी सॉलिड है ना, और सारा सॉफ्ट टच मटेरियल वगैरह दे रखा है इन्होंने, ठीक है, और एआई वगैरह तो दे रखा है।
हम्म
खैर वो एआई वाला तो बाद की बात करते हैं, वो हमें इतना कोई समझ में नहीं आया, लेकिन अगर वैसे बात करता हूँ और इक्कीस बाईस हजार के आसपास चल चुकी है, कोई भी किसी भी तरीके की रैटलिंग नॉइस नहीं है भाई सब गाड़ी में।
हम्म
और तेरे को पता है कि मीडिया कार है तो कैसे लोग रखते हैं इसको।
हम्म बिल्कुल, थोड़ा बहुत ठुकी भी है आगे से।
हाँ।
<laughs> अच्छा एक बात बता, ये जो एडास वगैरह आता है, सेंसिबल चीज है?
हाँ हाँ आ, उतना ज्यादा तो मेरे को नहीं लगा, ठीक है।
हाँ।
बीप की आवाज आ जाती है, ये कह रहा है कि होल्ड कर लो, तो होल्ड कर लिया मैंने। मैं क्रूज लगा देता हूँ, ठीक है, 75 के ऊपर, और शायद अब ब्रेक भी खुद से मारेगा ये। ये होल्ड कर लिया मैंने स्टीयरिंग, ये देख रहे हो, ब्रेक भी इसने खुद से मारे हैं, मैंने कुछ नहीं करा, ब्रेक इसने खुद से लगाए हैं। तो धीरे धीरे स्पीड कम करी है इसने, क्योंकि सामने एक स्कूटर जा रहा है, देख रहे हैं आप, मेरा पैर इधर ही, ओ ओ ओ ओ, अब ये दूसरी दूसरी लेन के अंदर आ गया यार।
अचानक से दूसरी लेन के अंदर आ गया था, देख रहे हो? ये बहुत जरूरी है कि आप अपने हाथ जो है वो इसी के ऊपर ही रखें, ठीक है? बार बार मैं बोल रहा हूँ। डेफिनेटली आपको स्टीयरिंग पकड़ करके ही रखना पड़ेगा। दूसरी बात तो ये है, ठीक है, ज़्यादा ध्यान देना जो है ना इसके ऊपर पड़ेगा आपको, अगर एडास वगैरह आपने एक्टिवेट कर दिया तो। मेरे को इतना कोई खास कोई काम की चीज़ लगी नहीं एडास, सिंपल सी बात यह है।
बट मैं थोड़ा सा फ़ायदा बता सकता हूँ इसका कि जो ऑटोमेटिक ब्रेकिंग है ना वो वाकई में काम की है है ना? <laughs> कौन सा डायलॉग है वो, सावधानी हटी, हाँ, तो उस टाइम पे ये एडास काफ़ी काम आता है, नो डाउट।
हाँ, दुर्घटना घटी। हाँ, लेकिन कभी ऐसा मेरे साथ ऐसा नहीं हुआ कि इसने मेरा ध्यान हट गया है, इसने कुछ फायदा पहुंचाया ऑटो ब्रेक करके। हाँ।
अच्छा, मतलब तू सही तरीके से चला रहा था गाड़ी को, फिर भी आठ नौ हज़ार का इसने तेल लगा दिया।
<laughs>
अच्छा एक बात बता, इसकी परफॉर्मेंस को डिस्क्राइब कैसे करेगा?
हाँ,
मतलब कि मज़े देने वाली या फिर खाली पुश बैक मिलता है या स्टेबल भी है गाड़ी?
मजे देने वाली, काफी स्टेबल, काफी तेज स्पीड के ऊपर भी बहुत स्टेबल है गाड़ी, ठीक है।
अच्छा।
तो वो वाली ऐसा नहीं है, ऐसे तो एकदम से पुश बैक वाली तो बहुत आपको मिल जाएंगी, ठीक है, लेकिन इसके साथ एक फील जुड़ता है, वो वाली चीज मैं बता रहा हूँ यार।
ओके चल, सुनने में आता है कि एमजी के ड्राइविंग डायनामिक्स उतने अच्छे नहीं है, क्या इस गाड़ी में ऐसा है?
तो हम्म, मुझे तो नहीं लगा यार, एक्चुअल में नहीं लगा। सुनो, जिन्होंने नहीं चला करके देखी ना, आ, आप जाओ और एमजी के अंदर जाके इसके टेस्ट ड्राइव करके देखो, आप खुद समझ जाओगे, ठीक है। सुनी सुनाई बातों के ऊपर वो मत जाना, आप खुद चला करके देखोगे, उसके बाद कमेंट करना अगर करना है कुछ भी तो।
हम्म देख बात क्या है ना, गाड़ी में लग्जरी पूरी मिलती है, मैं तेरी बात से एग्री करता हूँ। कोई इसका बेस वेरिएंट भी लेगा, ठीक है, तो उसमें सॉफ्ट टच मटेरियल सब कुछ मिलता है, टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलता है, स्टीयरिंग में कंट्रोल मिलता है, ऐसा कुछ नहीं है जो कि नहीं मिलता है, एक चाहिए होता है।
हम्म, सारा ऑलमोस्ट, हाँ हाँ।
तो कहता कि पूरे फैमिली मेंबर्स ने चलाया है इस गाड़ी को, तेरे यार दोस्तों ने भी चलाया है, तो कैसा फीडबैक रहा उनके हिसाब से ये बता।
फैमिली के अंदर ऐसा है कि जैसे भाई, मेरे भैया जो है उनको भी अच्छा खासी नॉलेज है गाड़ियों वाड़ियों की ना, वो गाड़ी को लेकर के गए, शाम को वापस लेकर के आए, कह रहे यार बहुत मस्त चलती है यार गाड़ी, मतलब कि मज़ा आया उनको, कह रहे चलती बहुत बढ़िया है।
हम्म हाँ।
दूसरी चीज़, <clears throat> मैंने उन लोगों के साथ भी फिर बैठ करके ड्राइव करी जिनका ऑटोमोबाइल से कोई लेना देना नहीं है, जिनको कोई मतलब नहीं है, पॉइंट ए टू बी तक पहुंचना है, ठीक है।
हाँ।
उनका तगड़ा फीडबैक आया, यार कितनी प्यारी है अंदर से, ठीक है, हाँ तेरी गाड़ी तो बहुत बढ़िया है। <laughs> मैंने कहा ये मेरी गाड़ी नहीं है, <laughs> ठीक है। तो वो वाली चीज़, तो एक आ, मतलब कि एक ओवरऑल जो चीज़ निकल करके आती है कि हाँ भैया ये चीज़ें हैं इसके अंदर बढ़िया,
कहने का मतलब है इस सेगमेंट में बंदा गाड़ी देखने जा रहा है, उसको गाड़ी की कोई नॉलेज नहीं है, तो एकदम से ललचा जाएगा इसको देख।
हंड्रेड परसेंट ललचा जाएगा, ठीक है। ऐसा नहीं है कि सारी चीज़ें बहुत बढ़िया है इसके अंदर, कुछ एक जो है वो चीज़ें ख़राब भी मेरे को लगी, ठीक है।
हम्म
इसका जो है ये इंफोटेनमेंट कह ले या कैमरे की मैं अगर बात करूं, थोड़ा सा मेरे को लैगी लगा थोड़ा सा हिसाब किताब से, एकदम से रिवर्स वगैरह लगाते तो उतनी जल्दी एकदम से नहीं आता।
हम्म
दूसरी चीज़, ये जो इन्होंने पैनोरामिक सनरूफ दे रखा है, अंदर से एक माहौल बिल्कुल तैयार करता है बढ़िया वाला, लेकिन जो ये नीचे की जो शेड जो दी गई है ना, ये सिर्फ एक मतलब कि आ, क्या क्या बोलते हैं, मच्छरदानी ना <laughs> मच्छरदानी नुमा दे दी यार, सब कुछ तो यूं की यूं दिखाई देता है, यूं की यूं धूप सी आती है, तुरंत जो है ना वो थोड़ी सी गर्म हो जाती है।
हम्म ठीक है।
अगर बाहर खड़ी रहती है गाड़ी तो उबल जाएगी, खबल जाएगी, और फिर काफी देर।
हाँ। तो तूने एक चीज नोटिस करी है, धूप में तू गाड़ी चला रहा है तेरा सर गर्म हो जाता है, हैं?
हम्म <laughs> हाँ हाँ भाई होता है ये चीज, ठीक है।
मेरे साथ तो होता था यार। हम्म बैक सीट स्पेस के बारे में बता, कंफर्ट के बारे में बता।
बढ़िया बढ़िया लगा भाई मेरे को।
हम्म
लेकिन एक चीज मैंने ये देखी कि ये जो गाड़ी है ना, ये एक एसयूवी नुमा नहीं दिखाई देती, तो रोड प्रेजेंस जो है ना उसकी इतनी ज्यादा नहीं है वैसे अगर देख देखा जाए तो, ठीक है।
हम्म हम्म
लेकिन हाँ बॉक्सी नहीं है वो वाली चीज जो है ना, एक एसयूवी वाला के अंदर जो है ना वो फिट नहीं बैठती, तो वो वाली चीज है।
बॉक्स ही नहीं है कहने का मतलब।
वैसे लग्जरियस लगती है।
देख बेस वेरिएंट में कोई जाएगा तो सनरूफ वगैरह तो नहीं मिलेगी उसको, ठीक है।
मैं ये नहीं कह रहा भाई, मैं तो कहता हूँ 1.5 की बजाय इसके ऊपर जाओगे तो ही मजा आएगा, क्योंकि वो भी कोई बढ़िया एवरेज नहीं निकालता 1.5, और उसमें चलाने में भी इतना कोई ज़्यादा फन नहीं लगता आपको, ठीक है।
हम्म हम्म
लेकिन इसके अंदर मज़ा आएगा। ये मज़े के लिए गाड़ी ले लोगे तो फायदे में रहोगे, वैसे अगर ले ली तो फिर निराश ही करेगी।
रात में चलाई, कैसा है हेडलाइट का परफॉर्मेंस?
हाँ बहुत प्यारा, बढ़िया बढ़िया लगा इसका फोकस वगैरह सारी चीज़ें जो है ना, हमें कोई कमी ऐसा नहीं लगा कि भाई इस वजह से इस गाड़ी को ना खरीदा जाए, ऐसी कोई चीज़ नहीं लगी।
अच्छा, तो एवरेज है ना सबसे बड़ी चीज़।
हाँ मतलब वही मैंने पहले बता दिया कि जिनको फन करना है वो ही ले सकते हैं इस गाड़ी को।
<laughs> हम्म
और ऐसा नहीं है कि सिर्फ भागती भागती बढ़िया है, ये रुकती भी बहुत बढ़िया है।
अच्छा।
हाँ बहुत ही अच्छी प्यारी ब्रेकिंग है, बहुत ही स्टेबल एक तरीके यूं की यूं जाम सी हो जाती है, तो वो भी एक बढ़िया चीज़ लगी हमें।
हम्म देख एक फैक्टर ये भी है, पब्लिक क्रेटा सेल्टोस की तरफ ज़्यादा भागती है, रीसेल बहुत प्यारी है, समझ रहा है, कभी भी बेचने जाएं वो निकल जाएगी।
हम्म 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 हाँ ये है एक।
जो कुशाक टाइगुन है उनकी नहीं है रीसेल उतनी अच्छी, थोड़ा सा हिचकिचाते हैं डीलर्स, और कोई एक्सचेंज ऑफर में भी उतने अच्छे प्राइस नहीं लगाता उनके, तो इसका क्या सीन हो सकता है?
हम्म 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 हम्म। इसका यार डेफिनेटली इसकी रीसेल वगैरह तो नहीं है, ना ही उनके इनके साथ रहता ही है। देखो एक हुंडई है, एक मारुति है, इसके अलावा किसकी रीसेल वगैरह है।
हम्म
अब एसयूवीज के अंदर महिंद्रा वगैरह की है रीसेल वगैरह, ठीक है, तो वो वाली चीज़ है।
हम्म
रीसेल के हिसाब से तो मत देखो इसको, वो बंदा लेगा जो कि एक्चुअल में थोड़ा सा कार ले करके कोई स्टडी करता है ना, जा करके रिसर्च करेगा, उसके समझ में आएगी, ये समझ में आएगी, टाइगुन समझ में आएगी, कुशाक समझ में आएगी, ठीक है।
हम्म हम्म
और सेल्टोस और क्रेटा वगैरह तो कोई भी उठा रहा है अभी, मतलब हर जगह हर एक गली नुक्कड़ में मिल जाती है।
हम्म हाँ ये तो है, बट एक चीज़ और है, अगर इसका लोगो चेंज करके आप मर्सिडीज़ का लगा दो, ऑडी का लगा दो, मतलब उस लेवल की रिचनेस देती है कम पैसों में ये गाड़ी, नो डाउट।
हम्म यस।
बाकी सारा कुछ बढ़िया है। आगे की सीटों, हाँ
एक और चीज मैं बताना चाहता हूँ, अगर कोई <clears throat> क्रेटा वाला इस गाड़ी को चलाएगा या सेल्टोस वाला चलाएगा ना, उसको चला करके उसको जेलसी फील होगी, ठीक है, कि यार अंदर से अंदर से जो बैठ करके लग्जरी वगैरह जो चीज़ देखेगा, ठीक है।
हम्म रीजन, हम्म हाँ
जब ये वाला जब उनकी गाड़ी चलाएगा ना, तो इसे कोई फील नहीं होगा कि अरे यार वो वाले, हाँ हाँ उनसे हाँ मेरी वाली ज़्यादा अच्छी है, तो वो वाली चीज़ें रहेंगी।
हम्म, मैं अच्छी गाड़ी चला रहा हूँ उनसे, ये फील होगा। हम्म
तो एक प्रैक्टिकल सी चीज़ें जो है ना हमने आप लोगों को बताई हैं, ऐसा नहीं है कि कोई गुणगान कर रहे हैं या स्पॉन्सर्ड वीडियो है, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है।
ग्राउंड क्लियरेंस,
ग्राउंड क्लियरेंस डिसेंट है, कभी नीचे से तो नहीं अड़ी मेरे, बाकी कितनी है वो एग्जैक्ट तो आपको स्क्रीन पे पता चल जाएगा।
हम्म। अच्छा, ये मच्छरदानी से एसी की परफॉर्मेंस में फ़र्क पड़ता है?
हंड्रेड परसेंट पड़ता है, हंड्रेड परसेंट पड़ता है।
हम्म।
एक तो काफ़ी देर के अंदर जो है ना वो कैबिन कूल होती है, मतलब कि तो वो वाली चीज़ें हैं।
हम्म। बट ये एक डील ब्रेकर वाला है।
हिसाब किताब हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, और ख़ास तौर पर वहाँ जहाँ पर गर्मियाँ ज़्यादा हैं।
बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है भाई, पचास डिग्री तक पहुंच जाता है कभी, तो ये चीज़ आप देख लेना।
तो ये तो हमारा फीडबैक भी है एमजी वालों के लिए भी, अगर कुछ देखें तो।
एमजी के काफ़ी Ownership एक्सपीरियंस तूने करे हैं, ठीक है, काफ़ी ओनर से मिलता जुलता है, नो डाउट।
हम्म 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 बिल्कुल।
कैसा है सेल्स और सर्विस एक्सपीरियंस अगर दर्शक जानना चाहें तो?
उनकी तरफ से अगर मैं फीडबैक बताऊं तो इस मतलब कि उसके अंदर बेस्ट बताते हैं कि एमजी का जो सर्विस एक्सपीरियंस है ना वो बेस्ट है, वो बेस्ट देते हैं भाई सर्विस वगैरह।
हम्म।
दूसरी चीज़, अगर आपको ये चीज़ लगती है कि सर्विस कॉस्ट ज़्यादा है तो इनके मेंटेनेंस पैक वगैरह वो आप ले लो, तीन साल पाँच साल चिंता मुक्त रहोगे, वो वाली चीज़ें हैं।
बाकी जो बाकी आप लोग डोर्स वगैरह खोलोगे ना इस गाड़ी के, काफ़ी सॉलिड फील देती है।
हम्म
देखो कॉम्प्रोमाइज़ कहीं नहीं है बिल्ड क्वालिटी में इस गाड़ी में।
अरे फाइव स्टार रेटिंग के साथ में है यार ये, एशियन एनकैप के अंदर जो है फाइव स्टार लेकर के आई है, तो ऐसा नहीं है कि अनसेफ गाड़ी है, ठीक है।
देख सेफ्टी, बिल्ड क्वालिटी, ठीक है, रिचनेस और या फिर आप कह सकते हो प्रीमियम एक्सपीरियंस और कंफर्ट।
हाँ हम्म हम्म हम्म
सस्पेंशन भी सॉफ्ट है, कंफर्ट ओरिएंटेड सस्पेंशन है इसमें, ऐसा नहीं है कि आपको जर्क फील होगा जैसे सेल्टोस उछलती है ना, ऐसा कुछ नहीं है इसमें।
हम्म हाँ हम्म हम्म
तो एक डाउन साइड एवरेज का ये, बाकी इसके अलावा तो सब ठीक है।
इसके अलावा हाँ और कुछ नहीं। एक थोड़ी सी अगर थोड़ी सी बॉक्सी टाइप की होती तो हो सकता है कि लोगों की नज़रों में थोड़ी सी ज़्यादा आती, लेकिन हाँ इसका डिसेंट है भाई वैसे कोई।
हर किसी को डब्बे पसंद नहीं आते हैं यार।
हाँ। <laughs>
और एक चीज़ मिस कर दी, इसके स्टीयरिंग में मोड वगैरह भी आते हैं, आपको थोड़ा सिटी में चलानी है तो आप, हाँ।
हम्म स्टेयरिंग के मोड है। वैसे इसका जो मेरे को डायनेमिक जो है ना, डायनेमिक मोड जो है वो सबसे सही लगता है कि स्लो स्पीड में काफ़ी लाइट हो जाता है, तेज़ स्पीड में काफ़ी हार्ड हो जाता है, काफ़ी बढ़िया फीडबैक सा जो है ना वो निकल करके आता है बस।
हम्म। सिटी में आरामदायक है,
हाँ मस्त मस्त। तो आप लोग भी जा करके चला करके देख सकते हैं भाई, ठीक है। उसके बाद आप लोग फीडबैक दीजिएगा। हम तो यही कहेंगे कि अगर इस सेगमेंट के अंदर आप तलाश कर रहे हैं तो इसको इग्नोर मत करना, चला करके एक बार जरूर देखना, आपको भी मजा आएगा।
टेस्ट ड्राइव जरूरी है।
हाँ ठीक है। और इसमें और वन पॉइंट फाइव कुशाक होगी या टाइगुन होगी, उसमें अभी भी तगड़ा कंफ्यूजन चल रहा है कि कौन सी ज़्यादा। तो सारे जवाबों से संतुष्ट है, ठीक है, आप लोग भी हुए होंगे मेरे ख्याल से, ठीक है।
हाँ।
और अगर और भी कोई सवाल है तो नीचे कमेंट्स के अंदर बता दीजिए। और इसी मैसेज के साथ कि अगर फोर व्हीलर अगर आपको चलाना है तो सीट बेल्ट जरूर डालिएगा, अगर टू व्हीलर चलाते हो तो हेलमेट जरूर डालना।
हम्म।
हमें Twitter के ऊपर, फेसबुक के ऊपर, इंस्टा के ऊपर सब जगह फॉलो कर लो, ठीक है। <laughs> मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। जय हिंद, जय भारत।
भारत माता की जय।